मुख्य तौर पर अपने इस आधे घंटे के शो में हम तीन बातों पर जोर देंगे। सबसे पहले जो मोटी अर्थव्यवस्था की अभी बातें हैं उसकी सेहत कैसी लग रही है, दूसरी तरफ महंगाई से लेकर बेरोजगारी जो बड़ी चुनौतियां इस सरकार के सामने हैं, तो तीसरी तरफ हम मुद्दा उठाएंगे कि क्या किसानों के मुद्दे पर सरकार कुछ कर सकती है, आ, क्या अलग-अलग सेक्टर्स में वो कुछ कर सकती है और मिडिल क्लास टैक्स को लेकर क्या कोई राहत हो सकती है। तो जैसा कि हमने आपको बताया, आ, पूर्व वित्त राज्य मंत्री भी जयंत सिन्हा जी रह चुके हैं और बजट पर आज तक पर बहुत ध्यान से इनको लोग सुनते हैं कि ये क्या बोलेंगे ताकि कुछ उम्मीद जगे कि क्या होने वाला है, कुछ तो भनक लगे। और अभिषेक मनु सिंघवी जी वरिष्ठ नेता भी हैं कांग्रेस पार्टी की, थर्ड टाइम सिटिंग एमपी भी हैं और इसी के साथ कानूनविद भी हैं, तो वो भी बताएंगे कि कहां कहां पर चूक हुई है सरकार से और कहां वो बेहतरी कर सकते हैं। लेकिन एक एक करके जो डेटा है सर उसके साथ ही बातचीत करेंगे। हम लोगों ने इंडिया टुडे ग्रुप का बही खाता बनाया है जिसमें हम सबसे पहले आपको जीडीपी ग्रोथ जो ग्रोथ दर है वो दिखा देना चाहते हैं और इसी पर पहला सवाल भी होगा क्योंकि 2015 में जहां आठ था वो देखिए यहां पर 2020-21 समझ में आता है कोविड की मार थी और नेगेटिव में माइनस सेवन पॉइंट थ्री, फिर वापस नाइन पॉइंट टू। और आपको बता दें आज जो कहा गया है आर्थिक सर्वेक्षण में उसमें आठ से साढ़े आठ फीसदी का। अब इसके बाद जल्दी से आपको महंगाई का आंकड़ा दिखा देते हैं जिसके बाद हम चर्चा की शुरुआत कर लेंगे। ये महंगाई दर जो हम देख रहे हैं ये देखिए, ये इसकी रफ्तार है जो अब 5.3 पर इन्फ्लेशन रेट है। जल्दी से इसी से जुड़े हुए दो सवाल जिसमें शुरुआती तौर पर आप दोनों को जो कुछ भी कहना है वो आप कह सकते हैं, क्योंकि अगर हम सबसे पहले बात करें जयंत सिन्हा जी तो विकास दर कोविड की मार है, लेकिन इसी के साथ एक बड़ी चुनौती है कि हमने उसको कैसे संभाला और बेहतरी की स्थिति कैसे पैदा कर रहे हैं। इसीलिए पहला सवाल आपसे इसी पर है कि जो ग्रोथ रेट को लेकर जो प्रोजेक्शन है एट, एट पॉइंट फाइव का, जबकि नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस ने पहले 9.2 का दिया था, ये किन वजहों से हमारे दर्शकों को समझाए? क्या हम माने कि अब तो खैर आप ही लोग अच्छे दिन बोलने में सर डरते हैं, लेकिन क्या हम माने कि अर्थव्यवस्था के बेहतर दिन आ रहे हैं, बेहतर दिन आ रहे हैं? और महंगाई दर, दोनों पे आपका जवाब, क्योंकि जनता सरसों तेल से लेकर हर चीज की दाम को लेकर परेशान हो रही है। जयंत जी।
नमस्कार अंजना जी। और देखिए, जैसे आज इकोनॉमिक सर्वे में बताया गया कि आगे के समय जीडीपी का जो ग्रोथ रेट है, यानी हमारे उत्पादन की जो वृद्धि है, वो बहुत अच्छी तरीके से होने वाली है। और इसका कारण यह है कि हम लोगों ने जो कोविड की महामारी थी, जो 100 वर्ष में, आप समझिए अंजना जी और आपके दर्शकों को भी समझना चाहिए कि ऐसी महामारी हमारे इतिहास में 100 वर्षों में एक बार आती है। और जब पिछली बार जब ये आई थी 100 वर्ष पहले, तो इतनी हानि हुई थी अर्थव्यवस्था में और आबादी में कि मैं आपको क्या बताऊं, वो कल्पना के परे है। लेकिन जब पूरे देश विदेश में ये एक आपदा आई हुई है, हम लोगों ने आंधी में इस अपने नाव को किसी तरह से संभालते हुए हम लोग निकाल आए हैं। आज के समय 90% लोगों को एक डोज मिल गया है, 70% लोगों को दो डोज मिल गए हैं और इसको हम लोगों ने बड़े अच्छी तरीके से संभाल कर निकाल के हम लोग ले आए हैं। और इस कारण इस कारण इस वर्ष जीडीपी का जो ग्रोथ रेट है वो लगभग 9.2 परसेंट होने वाला है, 9.2 परसेंट होने वाला है। और क्योंकि सब जो हमें आधार बनाना है, हमें नींव के ईंट डालने थे जिसके द्वारा आगे के समय भी हम लोगों का ग्रोथ रेट अच्छा रहे, वो भी माननीय वित्त मंत्री जी, माननीय प्रधानमंत्री जी ने बड़े कुशलता से किया है। और अब अनुमान है, और सिर्फ ये इकोनॉमिक सर्वे का अनुमान नहीं है, आप अगर वर्ल्ड बैंक को देख लें, आईएमएफ को देख लें, सबका अनुमान है कि हमारा देश ही है जो सबसे तेजी से बढ़ेगा, सबसे तेज रफ्तार से बढ़ेगा। और इसलिए ये 8 और 8.5 परसेंट के बीच में हम लोगों की ग्रोथ रेट होगी। और जब इस प्रकार से हम लोगों का ग्रोथ होगा तब रोजगार भी बहुत अच्छी तरीके से उनका उत्पादन होगा, उनका सृजन होगा। और महंगाई पे तो हम लोग लगाम लगाते ही आए हैं, उस पे भी हमारा काबू होगा, उस पे भी हमारा कंट्रोल होगा। तो इसलिए अब अगर हम लोग आगे की तरफ देखें, पीछे की तरफ न देखें, मतलब रियर व्यू मिरर से न देखें, विंडशील्ड से अगर देखें और भविष्य की ओर देखें, तो इसको हम लोगों ने बहुत अच्छी तरह से संभाल कर हम लोगों ने अब तैयार करा दिया है कि अर्थव्यवस्था तेजी से बढ़ेगी।